नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। याद कीजिए 1978 में एक फिल्म आई थी विश्वनाथ, जिसमें shatrughan sinha हीरो की भूमिका में थे। इस फिल्म का एक डायलॉग बहुत पॉपुलर हुआ था। डायलॉग था, जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, जिस राख से बारूद बने उसे विश्वनाथ कहते हैं। उस किरदार में बदले की भावना थी जिसे shatrughan sinha ने फिल्माया था। एक बार फिर उसी किरदार में shatrughan sinha नजर आना चाहते हैं, लेकिन वो मैदान राजनीति का होगा। अपनी वर्षों पुरानी पार्टी छोड़ जब shatrughan sinha कांग्रेस में शामिल हुए और जिस अंदाज में वो BJP के मौजूदा नेताओं पर बरसे, उससे साफ तौर पर बगावत की बू आ रही है। shatrughan sinha शनिवार कांग्रेस में शामिल हो गए। फिल्म की पटकथा की तरह इसकी भी कहानी काफी समय से लिखी जा रही थी। पिछले कई वर्षों से shatrughan sinha BJP के नेतृत्व से नाखुश थे। समय समय पर कई दलों में उनके शामिल होने की अटकलें भी लगाई जा रही थी, लेकिन आखिरकार वह कांग्रेस में शामिल हो ही गए। इस मौके पर shatrughan sinha ने narendra modi, अमित शाह पर हमला करते हुए कहा कि BJP में उन्होंने लोकशाही को धीरे-धीरे तानाशाही में परिवर्तित होते देखा है। shatrughan sinha ने कहा कि मौजूदा BJP नेतृत्व ने यशवंत सिन्हा, मुरली मनोहर जोशी, अरुण शौरी जैसे कद्दावर शख्सियतों को निपटा दिया गया। shatrughan sinha ने अपने दर्द को भी बयां करते हुए पूछा कि आखिर BJP सरकार में उन्हें मंत्री क्यों नहीं बनाया गया। उन्होंने कहा कि क्या उनके अंदर काबिलियत नहीं थी या फिर उनके अंदर क्या कमी थी। shatrughan sinha ने कहा कि BJP में इस वक्त तानाशाही सरकार चल रही है। उन्होंने कहा कि ये वन मैन शो और टू मैन आर्मी की सरकार है। शत्रु ने कहा कि केंद्र के मंत्रियों को अपना सचिव रखने की इजाजत नहीं है। आपको बता दें कि shatrughan sinha अपनी पुरानी सीट patna sahib से ही कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ेंगे और उनका सीधा मुकाबला BJP नेता रविशंकर प्रसाद से होगा। shatrughan sinha के वार पर अब पलटवार होगा। जिस प्रकार वह BJP पर जोरदार हमला बोल रहे हैं, अब उन पर भी जवाबी हमला होगा। अब देखना दिलचस्प होगा कि आगामी चुनाव जीतकर वह विश्वनाथ बनेंगे या उनकी पुरानी पार्टी उन्हें खामोश कर देगी। अगर आपको ये खबर अच्छी लगे तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके प्यार और समर्थन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।